काफ़ी सारे स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट आ रही थी कि बताइए सर किस तरह से हम ADMIT CARD को DOWNLOAD कर सकते हैं for JKSSB Panchayat account assistant exam, जिसकी exam डेट्स जो हैं वो आज शेड्यूल कर दी गई हैं। बता दिया गया आपको कि इलेवंथ ऑफ नवंबर को आपका exam है। Admit cards जो हैं वो आज शाम बाईस अक्टूबर मीन्स छः बजे से DOWNLOAD होना शुरू हो जाएंगे। अब क्योंकि जिसमें मैं ये वीडियो बना रहा हूँ सात पचास, सात फिफ्टी वन हो गए हैं, ADMIT cards जो हैं वो अब DOWNLOAD हो रहे हैं। तो इस वीडियो के जरिए मैं बेसिकली आपको ये बताने वाला हूँ how you can download your admit card और आपको क्या रिक्वायरमेंट है उसके लिए। सिंपली आपको अपना एप्लीकेशन नंबर या जो रोल नंबर है वो पता होना चाहिए और साथ ही आपको डीओबी चाहिए आपकी। तो आपको अगर प्रिंट आउट निकाला आपने जो exam का फॉर्म फिल किया तो उस समय, तो वहाँ पर आपके पास ये जो एप्लीकेशन नंबर या जो रोल नंबर है वो ज़रूर होगा, या फिर आपको अगर मेल आई थी उस समय तो उस मेल आईडी में भी जाके आप चेक कर सकते हैं, आपके पास वो एप्लीकेशन आईडी ज़रूर होगी। डीओबी तो आपको याद होगा ही। तो चलिए देखते हैं किस तरह से हमने ये करना है। अगर आप पहले लिंक पे देखेंगे तो downloading of admit cards for the O M R based objective type written examination ये लिखा है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद वो नोटिफिकेशन मिलेगी जो आज दोपहर में JKSSB ने आउट करी थी। Now you have to go थोड़ा सा नीचे, यहाँ पे देखें एक्सट्रीम लेफ्ट में हॉल टिकट या ADMIT CARD जो है ये आपको शो हो रहा है, आपको इसको क्लिक करना है। और इसे भी क्लिक करने से पहले मैं आप सभी को बता दूं कि आपको अपने मोबाइल अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो क्रोम ब्राउज़र यूज़ करिएगा, गूगल क्रोम जो है, और उसे ओपन करने के बाद simply you have to type JKSSB। जब आप टाइप करोगे पहला लिंक आएगा, उनकी वेबसाइट खुलेगी। आपको एक्सट्रीम टॉप राइट पे देखना है, तीन डॉट्स होंगे क्रोम ब्राउज़र में। उन डॉट्स को जब आप क्लिक करोगे नीचे डेस्कटॉप साइट आएगा, उसे क्लिक कर लेना, क्योंकि वो उस तरह से फिर आपकी ये वेबसाइट खुलेगी जिस तरह से आपके डेस्कटॉप या पीसी पे ओपन होती है। तो उसमें होता क्या है कि हर, हर एक चीज़ जो है वो बहुत ईजी वे में ओपन हो जाती है। तो अब यहाँ एक्सट्रीम लेफ्ट में हॉल टिकट वाले लिंक को मैं क्लिक कर रहा हूँ। तो दोस्तों इसको क्लिक करने के बाद देख लो आप आपके सामने एक इंटरफेस आ गया है जहां बताया गया है कि आपको अपना एप्लीकेशन नंबर डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालनी है और नीचे क्लिक करना है I am not a robot. तो डेट ऑफ बर्थ जब आप ओपन करेंगे इंपॉर्टेंट है दोस्तों, पहले अपनी डेट मत सेलेक्ट करना, पहले आप अपना मंथ सेलेक्ट करना। मान लो किसी का डीओबी अगस्त में है और उसका मान लेते हैं जो ईयर ऑफ बर्थ है वो नाइनटीन नाइनटीन सेवन है, तो अब आपको डेट सेलेक्ट करनी है। मान लो अगर उसका जो डेट है वो दस तारीख है तो अब दस को मैं क्लिक करूँगा। ऐसा मैंने इसलिए किया क्योंकि अगर पहले ही डेट को सिलेक्ट करोगे तो देखिएगा आपका मंथ और ईयर वो ऑटोमेटिकली खुद ही ले लेगा जो उसमें पहले से फीड होगा। तो इसलिए आपको पहले मंथ ईयर then आपको डेट सेलेक्ट करनी है। और जब आप I am not a robo को क्लिक करोगे, एप्लीकेशन नंबर डालोगे तो आपके पास कुछ इस तरह से, जस्ट अ सेकेंड, कुछ इस तरह से एक ADMIT CARD जो है वो सामने देखने को मिलेगा। अब ये क्योंकि हमारे एक स्टूडेंट का ADMIT CARD है तो अब उनका प्राइवेसी इश्यूज़ के लिए मैंने उनके जो रोल नंबर या फिर जो उनका नाम है वो मैंने हाइड किया हुआ है। अब यहाँ देखिए लिखा हुआ है डेट ऑफ एग्जामिनेशन जो ग्यारह नवंबर को है, आपका टाइम जो exam का दोपहर बारह से दो बजे के बीच में होगा exam. आपका जो रिपोर्टिंग टाइम है साढ़े दस बजे आपको exam सेंटर पे पहुँच जाना है। और उसी के साथ नीचे अगर हम आ जाएँ तो इनका जो सेंटर है वो बना है K V number one Gandhinagar Jammu, क्योंकि जम्मू से बिलोंग करते हैं तो जम्मू डिस्ट्रिक्ट में इनका सेंटर बना होगा। मोस्टली अपने डिस्ट्रिक्ट में सेंटर बने हैं। और इसी के साथ अगर आप दोस्तों इसका सेकंड पेज देखेंगे तो कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। यहाँ देखो क्या लिखा हुआ है, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं। बोल रहा है the entries on your admit card are strictly as per the application form submitted by you. जो कुछ भी आपने एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय सबमिट किया था वो सब इस पर दिया गया। अगर आपने नाम गलत किया होगा सबमिट तो यहाँ भी गलत ही आएगा। और second entry to examination centre strictly as per this admit card. आपको ADMIT CARD तो साथ लेके जाना ही है और साथ ही अपने ओरिजिनल जो आईडीज़ हैं, चाहे वो आधार कार्ड हो, ड्राइविंग लाइसेंस हो, पासपोर्ट हो या फिर पैन कार्ड या वोटर कार्ड हो, वो साथ लेके जाना है। Do not carry any of your belongings, कुछ भी साथ लेके नहीं जाना, सिर्फ पेंसिल्स एंड पेन्स, पेन या पेंसिल लेके जा सकते हो। Calculator, pager, smartphone, mobile, smart watches, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट जो है ये सब आप नहीं लेके जा सकते और ना ही कैलकुलेटर लेके जा सकते हो। और उसी के साथ अगर आ जाएं, do not attempt to give or obtain unfair assistance of any kind as the same shall entail you your expulsion from examination centre and disqualification for any examination for period of five years. यही बोल रहा है कि कोई भी गलत चीज़ मत करना, आपको पाँच साल के लिए डिबार किया जा सकता है, बैन किया जा सकता है JKSSB की एग्जामिनेशन के लिए, और ऐसा बहुत बार पहले हो भी चुका है। और ना ही इंडल्ज होना किसी भी इम्प्रॉपर कंडक्ट के लिए, क्योंकि आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, पाँच साल तक आपको आ, कोई exam नहीं देने दिया जाएगा JKSSB का। और नेक्स्ट है no break is permitted during the test, कोई ब्रेक नहीं है, दो घंटे का एक साथ exam होगा, क्लियर। और your candidature is provisional, you can not claim your selection on the basis of admit card. अब इस ADMIT CARD के निकलने के बाद अपने कैंडिडेचर जो है वो प्रोविजनल है, आप क्लेम नहीं कर सकते कि आप सिलेक्ट हो ही गए हो, क्लियर। देन इसके बाद अगर हम आ जाएं, the candidate will have to arrange his own scribe at his own cost. मान लीजिए कोई किसी को फिजिकल कोई इशू है, जैसे हैंडीकैप होते हैं तो वो अपने साथ स्क्राइब्स लाते हैं, तो वो उनका खर्चा खुद ही उनको उठाना है। और यही मेनली है। Candidates will be allowed to carry only the following items. ये चीज़ें आप लेके जा सकते हैं, ADMIT CARD और आईडी कार्ड हो गया। ADMIT CARD चाहिए चाहिए, आईडी कार्ड में कुछ भी एक आईडी कार्ड ले सकते हो। वेयरिंग मास्क इज मैंडेटरी, मैं आपको मास्क तो पहना ही है कोविड नाइन्टीन की वजह से। साथ ही आप एक पानी की बॉटल ले सकते हो, वो ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए, और एक हैंड सैनिटाइजर जो है वो आप ये सब ले सकते हो। तो ये दोस्तों ये सब चीज़ें हैं जो आज DOWNLOAD कार्ड ADMIT cards के रिगार्डिंग थी, आपको मैंने बता दिया किस तरह से आप DOWNLOAD कर सकते हैं। तो आई होप आपका ये क्वेरी रिजॉल्व हो पाया होगा किसी हद तक। तो मिलते हैं दोस्तों कल सुबह लेक्चर के साथ, और आपकी ये जो जर्नी है JKSSB Panchayat account assistant की, हमारी कोशिश रहेगी कि आपको इसकी डेस्टिनेशन तक पहुंचाया जाए। तो खुदा हाफिज़ दोस्तों, जय श्री राम, बाय बाय।